friends, MOSFET best welding machine में 3 card राँ राएता है एक होता है bottom card, A है, जो card है bottom card है उसके बाद एक राइता है top card, उसके बाद है middle card मैं ऐसे क्यों बोलना हूँ क्योंकि bottom card से top card में पर जाता है उससे middle card में आता है, उसके बाद torch में जाता है, मतलो holder में जाता है तो हम लोग क्या करेंगे एक step wise वीडियो शरीज बनाएंगे उसमें एक पहला वीडियो जो अभी हो रहा है यह bottom card के बारे में old round उसके बाद एक top card करेंगे उसके जब थार्ड वीडियो होगा middle card के बारे में होगा उसके बाद fold analysis के बाद होगा उसके बाद एक वीडियो बनाएंगे जो एवरी कॉंपोनेंट कैसे टेस्ट कारना है उसके बार बनाएंगे अब लोग मेरे साथ जुड़े रहें एक एक स्रीज में एक पार्ट वीडियो दूँगा अब लोग अच्छे से स्टार्टी कर पाऊगे तब मस्फर बेस्ट वेलिंग मेंचिन में एक स्वीच ँभी saying और इधर भी एक jack दिया है तो यह jack cp1 और यह jack को cp2 बोल रहा हूं cp2 दिया है तो इसको हम लोग neutral भी बोल सकते इसको फेज समझ सकते तो neutral आके क्या करेगा इधर से आके इधर को neutral divided हो गया आके इधर bridge rectifier को चला गया फिर वहां से एक socket में आ गया और इधर से power जाके इधर 10K के resistance होके एक generate diode होके एक 10K का resistance है एक generate diode का symbol है एक mob है एक mob है के PTC के through जाके bridge rectifier को जा रहा है और और एक connector को जा रहा है इस connector कहां पे गया है इस connector fan के लिए गया है तो power इधर से जाके PTC के through इधर जाके एधर जाके डायोट को डायोट को पास पार्स देता है डायोट जब DC करता है तो यहां पे आप देख सेकते हो capacitor लागा है इसको फिल करता है तो पहले अब लोग को बोल दो है क्या करता है PTC का count यह PTC क्या होता है positive temperature coefficient इसका full from है मतलब इसका काम कैसा करता है add room temperature इसका resistance है minimum रहता है कैसे minimum रहता है एक-एक PTC में उसका number हिसाफ से रहता है इस PTC में उसका minimum ohm है 100 ohm 100 ohm है मतलब room temperature में इसका resistance 100 ohm होगा जब का temperature बाड़ेगा इसका resistance भी बाड़ेगा तो at instant जब पावर देता हूं तो पहले आप लोग के बोल दूँ जब पावर देता हूं अब यह ड्रॉइंग देख रहा हूं फिर वो जा रहा है ऐसा ऐसे करके आपको समझना पड़ेगा तो इसलिए वो बंद है अब लोग इधर से पावर दे रहा हूं पावर इधर तक आ गया इसका मिनिमाम रेजिस्टन्स है 100 रेजिस्टन्स है तो इससे इधर से पावर गिया तो इस यह डायट से रिक्टिब आइद के DC होई DC होके कापासिटर क्या पाशीटर में voltage build up हुआ इसमें कितना voltage होगा अगर यहाँ पे 230 V दे रहा हूँ 230 इंटु रूट टू टाइम्स जितना voltage होगा यही पे इस जेगा पे उतना voltage होना चाहिए तो एसागे ठीक से काम करेगा इससे कम हो रहा है तो आप इधर चेक कर सकते हो कि शॉटेज है या विग है तो चेंज कर सकते हो उसके बद आप आगे जाके देखिए 150K करके रेजिस्टन्स लगा है इस रेजिस्टन्स का जो काम है अगर यहां से हम लोग power dpd2 को power on up switch को बंद कर देंगे तो इधर यह capacitor में power store रहता है इसको discharge करने के लिए रेजिस्टन्स लागा है तो यह capacitor को discharge कर देगा फ्रेंट अब लोगों को और एक बात बोला हूं अगर आप लोग को welding machine repairing field में आगे बाढ़ना है कुछ नाया करना है तो प्लीज आप लोग इस वीडियो को full end तक देखिए और आप लोग को और एक बात की वीडियो में जो circuit दिया है उसको आपको डिमाग में रहना चाहिए क्योंकि आप लोग दूसरा भी model में आएगा ना तो आप लोग को काम करने के लिए एक reference आपको डिमाग में रहना चाहिए तो आप लोग इस welding machine को reference बान के चलिए मैं आपका इसका practical component के साथ इसार भी दिखा दूँगा हार चीच तो आप लोग आपका डिमाग में रहना चा का एक connector रहता है यह 7-幹 का connecting है 1-2-3 इ kern open है चार 5-6-aon तो इ bugün thing लिए यदर से एक यह eating negative है आर इढ़र का जीतीन हा, रुटिधार को टीन है positive है इंब in positive कहां जाता है यह connector जाता है top card को, top card, top card को जाता है, उहाँ पर एक smps है, smps है, उहाँ से 24 volt out होके, इधार जो connector देख रहे हो, यह CN1 इस connector में आ जाता है, CN1, CN1 connector में आ जाता है, यहाँ पर 24 volt DC होता है, यहाँ पर एक number में 24 volt plus, यहाँ पर minus entry होता है, तो यहाँ से power आके, अब देख सकते हो, दो तरफ divided हो रहा है, एक दाव 100 के resistance होके, इधार चला आ रहा है, और दूसरी तरफ से आके, एक relay लागा है, अब देख सकते हो, यह relay है, यह relay का, relay में आ रहा है, relay में कहां से आ रहा है, अब आपको दिखा दे रहा हूँ, रिले का इस point में आ रहा है, relay का इधार से देखिए, इस point में आ रहा है, इस point से आ के, relay का जो second point terminal है, इधार से out होके, एक यहाँ पे एक, मॉस्पेट लागा है, आप इधार देखिए, आपको नहीं दिखवा रहा है, इसलिए मैं लीक दे रहा हूँ, इसका, इसका देखिए, gate, drain, source, तो इसका drain में आके लग गया, और source जो है, इसका जो source है, source इधार से जाके negative में लग गया, और देखिए, इसका gate, gate क्या हुआ है, इधार से 100 के resistance होके gate में आल चला आया है, और gate में, बारो वोल्ड में, gate को देने के लिए, यहाँ पे जेनर लगा है, जो reverse बायस में काम करेगा, आप इधार देख सकते हो, इस जेनर लगा है, के लिए इधार लगा है, तो क्या होगा, जब इसका base में, मॉस्पेट का gate में, बारा वोल्ड आ जाएगा, तो यह मॉस्पेट कॉंडक करेगा, यहां से dense source में, होगा, current flow करेगा, तो अब यह relay coil का अंदर से current flow होगा, जब यह relay coil का अंदर से current flow होगा, तो यह देख सकते हो, dotted line है, dotted line है, dotted line का मतलब है, जो contact point है, यह relay से mechanically coupled है, अगर यहां पर कुछ changes होगा, तो यह contact को change करेगा, तो actually यह contact point क्या कौन सा है, यह दोनों है, लेकिन drawing में ऐसे दिखाना पड़ता है, क्योंकि एक साथ सब यहां पर नहीं कर पाएगे, तो अब देख सकते हो, इसका अंदर ही है, यह relay का अंदर यह coil इधर है, coil का 2 point, और यह making breaking contact का A point है, अब देख सकते हो, और यहां पर जो PTC के बात कर रहा हूं, यह देखे, A है PTC है, 15P PTC है, और इधर जो लागा है, इस board में सर्फ लागा है, इसका कुछ काम नहीं, इस drawing में इसको including नहीं किया हूं, जब आजे study करें तो और भी सीखेंगे, तो फेर से भी बोल लाओ, अगर आप लोग को कुछ नया करना है, अगर आप लोग को नया-nया circuit में study करना है, तो प्लीज इस वीडियो को अंतक देखिए, और इस circuit को डिमांग में रखिए, क्योंकि काम करने के यह time में, अब हार time drawing नहीं देख सकते एक drawing राएगा, एक नया component आ गिया, तो इसको आप लोग कर लेंगे, लेकिन हार circuit, पूरा circuit को study करके नहीं कर पाएगे, इसलिए प्लीज आप लोग को request कर रहा हूँ, वीडियो full तक देखिए, और दिमांग में रखिए, और वीडियो भी आगे भी चलिए, बहुत informative होगा, अहार एक बाद, फ्लीज वीडियो को like भी कीजिएगा, तो देखिए, यह कापेड होगा, जब एक magnetized होगा, तो इसका बज़े से, एक contact NO से close हो जाएगा, जब close हो जाएगा, वो PTC बाइपास हो जाएगा, एक bridge full work करेगा, यहाँ पे full voltage build up हो जाएगा, तो एक लागा है, औ इसका क्या function है, इस diode का खास कुछ function नहीं, एस diode में, जब एक supply आता है, रिले का अंदर एक self inductance होता है, मतलब का अंदर, इस self inductance की बज़े से, यहाँ पे voltage generate होता है, इसको by circulating current की तरह इसको bypass करने के लिए लागा है, अब ऐसे देख सकते हो, इधार देख सकते हो, एक drawing रुक रहा है, इधार रुक रहा है, तो इधार कैसे काम करेगा, इधार से देख तो यह 100 के देख रहा हो, 10 के जा रहा है, 10 के एक जेनार है, जेनार के बाद आप इधार देख सकते हो, मोबी का फूल प्राहम है, मेटल ऑक्साइड भारिस्टर, इसका क्या भंसन है, एक क्या होता है, इसमें एक voltage रहता है, रेटेट वोल्टेज होता है, उससे उपर जो जाएगा, एक क्लैम करेगा, वो सट होगा, तो जब sod होगा यहां से कायंट फ्लो होगा इधार आप देख सकते हो एक डायोड लगा है डायोड यह DC करेगा क्यूंकि यहां पर देख सकते हो यह जो कॉंपोनेंट है यह अप्टोकॉपलार है अब लोग को पता ही होगा अप्टोकॉपलार होता है यहां पर 817 इस एक यह ठालार हों चाण अब दक हैं अब इधर देखिये यह अप्टोकॉपलार इधर मार्किंग किया है उसका मतल्य यह वान है यह2 होना होगा एक 3 होगा चार होगा इस उक्रफ्क में 4 नंबरर फील कालेक्टर है सिंबोल किया समझ सकते हो एक अकलेक्टर है कालेक्ट तो ये पूल डाउन कर देगा इस टार्मिनल में भ Craft नहीं राएगा अब देख सकतो इधर जाएगा इस प्रेट का gate में भाड़ेज नहीं राएगा तो ये रिल्ए बंद हो जाएगा तो क्लोस था यह नॉर्मली ओपन हो जाएगा लेकिन यहां पर काप भोल्टे जाएगा जहां जब इधर से कारेंट जाके जाके डायोट में LED हो रहता है इसका इन बिल्ड एक चीज है इसके अंदर जब लाइट विडिंग होगा तो यह इसका बेस में कारेंट फ्लो होगा तफ ह इसके डायट दिया है इसका क्लायम करेगा यह सार्किट में बना है जब इस और यह जो लागा है वह 7D 361 के मौब लागा है इसमें आप लोग को बोल दे रहो 7D का मतलब है 7 mm दयामेटर 363 6 और और नाव डिजिट है और 1 है 10 to the power 1 इसको माल्टिपल मतलब समाधन करने से माल तो 360 V DC में उखार कर गा माक्सिमा 360 V DC आ जाएगा तो एक क्लायम कर जाएगा तो इसको ओपं कर देगा प्युक्षिन में चला जाएगा तो यह basically यह जो circuit लागा है यह over voltage में नहीं जाद काम करेगा यह सिर्फ high spike के लिए काम करेगा त्यूंकि जब electrical switches by electrical appliance जब हम लोग on up करते हैं तो line में search produced होता है इस search को जब आएगा तो electronics component को damage करेगा तो इस circuit को protection में लेने के लिए यहाँ पे लागा है अब इधर देख सकते हो इधर जो लगा है AMOB मॉब है और अब देख सकते हो यह diode जो है इधर का diode है और जेनर है और 10k resistance और इस बात इधर जो fan लागा है इधर जब फैन हो जाएगा तो इधर से line चला आए रहा यह fan की तरफ गया है 230 volt AC में गया है इसका connector अब देख सकतो A है एक connector है तो फ्रेंड आई हो अब लोगों को समझ में आ गया अगर कुछ doubt है comment section में comment कीजिए मैं definitely आप लोगों का अंसाथ जने की कोशिस करूंगा और मेरे साथ जूड़े रहे हैं मेरे को message कीजिए description में में link देके राखूंगा अगर मैं जहाड़ ग्राम में रहता हूं वेस्ट पाइंगा जहाड़ ग्राम में अगर आप लोगों को इस machine के बारे में कुछ जानना है या repairing करना है तो description में मेरा contact number देके राखूंगा मेरे साथ contact कीजिए मैं आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा इतना होसा के help करूंगा अगर आप लोगों को इस video information लागा तो please video को share कीजिए ज्यादा से ज्यादा like कीजिए और जो लोग नया है मेरे साथ जूड़ रहे हो please channel को subscribe कीजिए क्यूंकि मैं आगे नया नया और भी video लेके आऊंगा अब देख सकतो पहला जो अभी जो topic हो गया आइस से करके video चलेगा MOSFET फेस होगा और भी एक बनाऊंगा IGBT तो market में MOSFET चल रहा है IGBT चल रहा है और integrated module जो होता है IGBT module जो होता है उसका भी बनाऊंगा single face three face तो मेरे साथ प्लीज जूड़े रहे है और चैनल को subscribe कीजिए थैंक्यू थैंक्यू फार वाशिंग